हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। बिहार दरोगा, Bihar Sub-Inspector के बारे में आज हम लोग बात करने वाले हैं। बहुत स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि सर बताइए A TO Z इसके बारे में क्या प्रोसेस होता है और ये कैसा जॉब है और इसका क्या BOOK LIST होना चाहिए, जो न्यू स्टूडेंट है कैसे तैयारी करना स्टार्ट करे और क्या गांव से रहकर भी इसका तैयारी किया जा सकता है या बड़े-बड़े शहर में जाकर तैयारी इसका करना होता है। तो आज हम A TO Z इसका जानकारी देने वाले हैं। घर पर रहकर ही आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। क्या पूरा प्रोसेस है सबसे पहले वो समझ लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। देखिए, सबसे पहले है कि बिहार दरोगा जो सब इंस्पेक्टर है, 2 स्टार वाला जॉब है, बहुत ही अच्छा जॉब है। और ये BPSSC जो इसका एग्जाम लेता है, BPSSC लेता है। तो इसका एक नाम याद रखिएगा, कभी भी आपको कोई भी चीज़ जानकारी लेना है तो BPSSC ये जो है ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर है। बाकी न्यूज़पेपर में भी आते रहते हैं, लेकिन ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है जहाँ पर इसका फॉर्म आप यहीं से आकर भर सकते हैं, इसका रिजल्ट यहीं से देख सकते हैं और कोई भी नोटिफिकेशन आता है तो यहीं पर आता है। फिर आगे देखते हैं कि इसका जो परीक्षा होता है वो किस तरीका से होता है। सबसे पहले जो होता है, देखिए फॉर्म भरिएगा। फॉर्म भरने के लिए कैटेगरिया भी होता है, कैसे मैं आगे बताऊंगा। और वो फॉर्म भर लेते हैं तो उसके बाद क्या होता है, रिटन एग्जाम होता है। रिटन एग्जाम में आपका क्या होता है, लिखित परीक्षा होता है। लिखित परीक्षा में सबसे पहले क्या होता है आपका, तो प्रारंभिक परीक्षा होता है। देखिए लिखित परीक्षा दो टाइप के होते हैं, प्रारंभिक परीक्षा होते हैं और मुख्य परीक्षा होते हैं। तो प्रारंभिक परीक्षा में क्या होता है, यहाँ पर देखिए प्रारंभिक परीक्षा, तो प्रारंभिक परीक्षा जो होते हैं ये 200 अंकों का होता है, जिसमें आपको 100 प्रश्न होंगे। 200 अंक में 100 प्रश्न, प्रश्न होते हैं और आपको 2 घंटे का समय दिया जाता है, ठीक, मीन्स की 120 मिनट है। इसमें आपको 30%, कोई भी कैटेगरी से आपको 30% लाना है। 30% कहने का मतलब कि अगर 200 नंबर है तो उसमें से कम से कम आपको 60 नंबर लाना है। इसमें नेगेटिव भी होता है, नेगेटिव कितना होता है आगे हम वीडियो में आपको बताएंगे, ठीक। अब PRELIMS में जितने लोग MAINS के लिए सेलेक्ट होंगे वो आपको सीट के अकॉर्डिंग होते हैं। मान लीजिए 1000 सीट है तो उसके 20 गुना लोग सेलेक्ट होंगे MAINS के लिए। मीन्स कि जो ये MAINS के लिए लोग सेलेक्ट होते हैं ये 20 गुना होता है। ये आपके ऑफिशियल वेबसाइट से मैंने ये कटिंग लिया है और ये आगे पीछे से मीन्स कि ये जब से हो रहा है प्रोसेस, यही प्रोसेस लागू किया जाता है, बीच बीच में चेंज होता है लेकिन यही प्रोसेस आगे भी रहेगा। तो ये प्रोसेस को ध्यान में रखते हुए आपको तैयारी करना है। अगर PRELIMS में पास हो जाते हैं वो 20 गुना स्टूडेंट, तो उनका मुख्य परीक्षा होता है। अब मुख्य परीक्षा में क्या होता है, तो देखिए प्रारंभिक परीक्षा में जो पास होते हैं मुख्य परीक्षा में उनका 2 पत्र होता है। यहाँ पर देखिए 2 पत्र होता है और ये जो प्रथम पत्र होता है ये 200 अंकों का होता है, जो कि सामान्य हिंदी का होता है। इस पर मैं वीडियो और लेक्चर ब-, तैयार कर चुका हूँ, प्लेलिस्ट भी बना दिया हूँ। जो लोग तैयारी करना भी चाहते हैं वो भी जाकर वहाँ से देख सकते हैं और जो लोग अभी तैयारी कर रहे हैं वो भी देख सकते हैं, ठीक। ये 2 घंटे का होता है और इसमें 100 प्रश्न होंगे। सबसे पहले मुख्य परीक्षा में क्या होता है, उसी पर मेरिट बनता है, मुख्य परीक्षा पर, PRELIMS पर नहीं। PRELIMS में जो लोग पास होते हैं वो मुख्य परीक्षा में जाते हैं, PRELIMS में भी मेरिट बनता है, लेकिन फिर जो पास होते हैं फाइनल जो मेरिट बनता है वो मुख्य परीक्षा पर बनता है, ठीक। तो ये मुख्य परीक्षा होता है जिसमें 100 प्रश्न होते हैं सामान्य हिंदी पेपर में और ये 200 अंकों का होता है और इसमें 30% आपको अंक लाना जरूरी होता है। अगर ये 30% फर्स्ट पेपर में मुख्य परीक्षा के अंक लाते हैं तभी आपका सेकंड पेपर चेक होता है, नहीं तो आपको फर्स्ट पेपर में ही फेल हो जाएंगे तो सेकंड पेपर चेक भी नहीं होता। इस बात को ध्यान में रखिएगा। फिर द्वितीय पत्र जो होता है यही आपका मेन होता है मुख्य परीक्षा में, जो कि मेरिट लिस्ट डिसाइड करता है। इसमें क्या होता है कि इसमें भी 100 प्रश्न होते हैं और इसमें 2 घंटे का समय होता है और अंकों की स-, इसकी टोटल अंक जो होता है वो 200 अंकों का होता है, ठीक। इसके एक प्रश्न पर आपको 2 नंबर मिलने वाला है। ये भी इसमें भी निगेटिव होता है और इसी पर आपका क्या बनता है, मेरिट लिस्ट बनता है। ये याद रखिएगा, जो मेरिट लिस्ट बनता है फाइनल, ये इसी पर, इसी पर बनता है। आगे देखते हैं, देखिए निगेटिव अब देखते हैं, जैसे मुख्य परीक्षा में जब लोग पास होंगे तो निगेटिव भी मीन्स की मुख्य परीक्षा में, PRELIMS परीक्षा में निगेटिव भी होता है। तो निगेटिव कितना होता है, तो 0.2 अंक, यहाँ पर देखिए साफ साफ दिखा लिखा हुआ है, इस पर मैं स्पेशल वीडियो भी बना चुका हूँ। 0.2 अंक आपको काटा जाता है। मीन्स कि एक क्वेश्चन अगर सही करते हैं तो आपको 2 नंबर मिलता है। कितना मिलता है, 2 नंबर मिलता है। और यही अगर एक क्वेश्चन आप गलत करते हैं तो 0.2 अंक काटा जाता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, 0.2 अंक काटा जाता है, तो इससे कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक। तो ये पॉइंट में काटा जाता है, मीन्स की 2 नंबर मिलता है। इसमें देखिए ये 10 गुना सबसे ज़्यादा होता है, 10 गुना ये आपको करिएगा तब जाकर टू मीन्स की टू मार्क्स, टू मार्क्स के अकॉर्डिंग होगा ये, ये याद रखिएगा। तो 0.2 अंक काटा जाता है, इस पर मैं आपको स्पेशल वीडियो भी बना चुका हूँ। अब क्या है, अब यहाँ पर ध्यान में देखिए कि जो आपको मुख्य परीक्षा होता है तो उसमें कितने लोग सेलेक्ट होते हैं कि आगे के प्रोसेस में जाते हैं। तो मुख्य परीक्षा में आपको जो होता है वो सीट के 6 गुना लोगों को सेलेक्ट किया जाता है अलग अलग कैटेगरी में। सीट के 6 गुना, यहाँ पर देखिए सीट के 6 गुना, मान लीजिए कि आपको PRELIMS में इसकी टोटल सीट 1000 मान लीजिए, ठीक। तो PRELIMS में लगभग लगभग इसके 20 गुना हुए तो आपको बीस, बीस हज़ार हुए। तब अब क्या होंगे कि 1000 गुना के में इसकी 6 गुना क्या हो जाएगा, छः हो जाए, छः हज़ार। उस 20,000 में से 6,000 को छाटा जाएगा आपको PHYSICAL के लिए, क्योंकि आपको MAINS परीक्षा के बाद PHYSICAL होता है तो वो 6,000 लोगों को PHYSICAL होता है, वो 20,000 में से भी 6,000 छाटा जाता है, ठीक। तो PHYSICAL में क्या होता है वो हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर आगे देखिए, देखिए PHYSICAL देखने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि आपको उम्र क्या चाहिए इसमें, फिर हम लास्ट में PHYSICAL देखेंगे क्योंकि लास्ट में ही PHYSICAL होता है। ये फॉर्म भरने से पहले आपको ध्यान में रखिएगा, ये सब ये फॉर्म भरने से पहले होता है एज। एज क्या मांगता है इसमें, तो एज मिनिमम 20 साल चाहिए और मैक्सिमम आपके छोट के अकॉर्डिंग जैसे जनरल में जो सामान्य जाति में होते हैं उनका 37 वर्ष होता है। इसके बाद आपको ए बी सी बी सी इसमें छूट मिलते जाता है। तो यहाँ पर देख सकते हैं पिछड़े वर्ग और अत्यंत पिछड़े वर्ग, देखिए पिछड़े वर्ग और अत्यंत पिछड़े वर्ग के पुरुष के लिए न्यूनतम 20 वर्ष है, न्यूनतम तो 20 वर्ष होगा ही, अधिकतम 40 वर्ष, क्योंकि इसमें 3 वर्ष का छूट मिल जाता है इन लोगों को। अनारक्षित समान कोटि के पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिलाओं, यहाँ पर देखिए महिलाओं के लिए क्या है टोटल आपको दिया हुआ है। देखिए यहाँ पर जो अनारक्षित है समान कोटि की महिलाएं हैं, जो पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं और जो अत्यंत पिछड़े वर्ग की महिलाएं हैं, इनके लिए न्यूनतम उम्र 20 वर्ष है इन लोगों के लिए भी, और अधिकतम 40 वर्ष है, ठीक। फिर आता है क्या अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पुरुष एवं महिलाओं के लिए। अनुसूचित जनजाति में इसकी एस सी एस टी महिला और पुरुष दोनों के लिए मैं बात कर रहा हूँ, इनका न्यूनतम उम्र 20 वर्ष चाहिए और अधिकतम कितना चाहिए, 42 वर्ष चाहिए, क्योंकि इनको 5 साल का छूट मिलता है, ठीक। ये आपका उम्र है, मीन्स के न्यूनतम तो आपको 20 होना ही चाहिए, अधिकतम में काफ़ी चांस मिलता है आपको देने के लिए, इतना चांस मिलता है कि उस समय तक आपका PHYSICAL खत्म हो जाता है, इसके उस समय तक फिजिकली आप लोग सही से PHYSICAL दे नहीं पाएंगे, इतना आपको उम्र, क्या आपको 42 वर्ष तक क्या लोग आपको दौड़ पाएंगे उतना जितना इसमें दौड़ मांगता है, नहीं हो पाता है, ठीक। तो शुरू में ही 25 से 30 साल के बीच में ज़्यादा लोग सेलेक्ट होते हैं। आगे देखते हैं, आगे क्या है, आरक्षण। अब आरक्षण क्या होता है, मीन्स की आपको जो रिजर्वेशन मिलता है ये कैसे मिलता है, तो इसमें आरक्षण का मैं मोटा मोटी आपको बता दूं, जो कैटेगरी वाइज है जितना आरक्षण बनाया गया है वो तो बनाया गया ही। इसमें लड़कियों का आरक्षण बनाया गया है स्पेशल, जैसे कि 35% आरक्षण तो आपको पता ही है, लेकिन 3% और भी लड़की का आरक्षण में इसकी टोटल मिलाकर लगभग 38% हो जाता है। मीन्स की सबसे पहले आपको जो ओबीसी की लड़कियां हैं उनके लिए 3% निकाला जाता है, मीन्स की 100 सीट है इसमें से 3 सीट निकाल दिया जाएगा, तो बचेगा कितना, संतानवे सीट। ये 3 सीट लड़कियों के लिए निकाला जाएगा, ठीक। तो ये 3% हो गया 100 में से मान लीजिए। अब ये संतानवे परसेंट, संतानवे सीट में से इसका 35% फिर निकाल कर लिया जाएगा और ये आपको लड़कियों का अलग कर दिया जाएगा। तो ये आपको होता है आरक्षण की व्यवस्था, इस बात को ध्यान में रखिएगा, यही है टोटल दिया हुआ है। फिर आगे हम लोग देखते हैं, शारीरिक ऊंचाई, शारीरिक ऊंचाई सबसे ज़रूरी होता है, क्योंकि सभी लोग अभी आपको नहीं पता है, लेकिन इस बार भी जो मुख्य परीक्षा होने वाला है, मैं ऐसे बहुत से कैंडिडेट से बात किया हूँ जो कि उनका शारीरिक ऊंचाई भी नहीं है और वो मुख्य परीक्षा में बैठने वाले हैं, PRELIMS पास हो चुके हैं। लगभग लगभग एक हज़ार ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका ऊंचाई नहीं है, मीन्स कि वो कुछ ना कुछ इन छूट है और इसमें कोई छूट नहीं मिलता है दरोगा में, इस बात को भी ध्यान में रखिएगा। और वो मुख्य परीक्षा में बैठने वाले हैं तो ऐसा कोई फ़ायदा नहीं है, मैं ये आपको बता दे रहा हूँ, ठीक, कि ऐसे भी लोग होते हैं। तो आपको सबसे पहले अपना ऊंचाई मेजरमेंट कर लेना चाहिए। क्या आपको अनारक्षित में इसके समान वर्ग के सबसे पहले पुरुष के लिए हम बात करते हैं तो वर्ग के आपको पिछड़ा वर्ग के और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के, इसकी ईबीसी, बीसी और आपको क्या होता है जनरल कैंडिडेट जो भी है, एक आपको ई डब्ल्यू एस भी आ गया है, वो भी इसमें इंक्लूड कर दीजिए। मिनिमम यहाँ पर कितना मांग रहा है, यहाँ पर देखिए आपको न्यूनतम ऊंचाई एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर होना चाहिए। एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर की एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर थोड़ा भी कम नहीं होना चाहिए, इस बात को ध्यान में रखिएगा। फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पुरुषों के लिए, एस सी एस टी के पुरुषों के लिए कितना होना चाहिए, एक सौ साठ सेंटीमीटर होना चाहिए, पाँच सेंटीमीटर का इन लोगों को छूट मिलता है। फिर आपको देखिए अनारक्षित जो समान वर्ग में महिलाओं की हम बात करते हैं, वर्ग में महिला, ठीक, पिछड़ा वर्ग की महिला और अत्यंत पिछड़ा वर्ग की महिला के लिए न्यूनतम ऊंचाई देखिए एक सौ साठ सेंटीमीटर है। और यहाँ पर यही सबसे बड़ा बवाल का है कि लोग 155 सेंटीमीटर के लिए हम लोग आवाज़ उठा रहे हैं बार बार, इस पर कार्रवाई भी हो रहा है, कैबिनेट में एक बार गया था, इस पर विचार हुआ था। और मैं भी देखिए अगला वैकेंसी में अगर हो जा रहा है तो सबसे बड़ी बात है, क्योंकि पाँच सेंटीमीटर के चलते ही बहुत सी लड़कियाँ छट जाती है, लेकिन कोशिश है हम लोगों का कि पाँच सेंटीमीटर कम कराया जाए लड़कियों के लिए, और बार बार ये बात उठाया भी जाता है, ठीक। तो इसमें देखिए एक सौ साठ सेंटीमीटर ऊंचाई मांगा है, जिसके कारण बहुत से लड़कियाँ जिनकी हाइट नहीं हो पाता है छट जाती है, इसी में वो फॉर्म भी नहीं डाल सकती है, ठीक। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो आपको अनारक्षित में समान वर्ग की महिला और पिछड़े वर्ग की महिला और अत्यंत पिछड़े वर्ग की महिला, मीन्स की बीसी, ईबीसी और जनरल की महिला जो है, इनके लिए 160 सेंटीमीटर आपको चाहिए। और न्यूनतम जो इनका कम से कम आपको वेट भी देता है यहाँ पर 48 के जी है, वेट में ज़्यादा ये सब नहीं होता, इस बात को ध्यान में रखिएगा। फिर अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनते जनजाति एस सी एस टी की महिलाओं के लिए देखिए 155 सेंटीमीटर दिया हुआ है। यही मांग किया जा रहा है कि जो एस सी एस टी की महिलाओं के लिए है वो भी जनरल कैंडिडेट की महिलाओं के लिए, ईबीसी के लिए और बीसी की महिलाओं के लिए भी ये किया जाए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर। तो ये आपका ऊंचाई है, ऊंचाई में बहुत लोग छटते हैं, यहाँ तक कि मुख्य परीक्षा निकालने के बाद जब PHYSICAL जाते हैं, इसकी मुख्य परीक्षा के बाद PHYSICAL में जाते हैं तो बहुत लोग छट जाते हैं, लड़का भी और लड़की भी, ज़्यादातर लड़कियाँ छटती हैं। आगे देखते हैं, सीना सिर्फ पुरुषों के लिए होता है, सीना फुलाना, ठीक, ये पुरुष के लिए होता है। तो सीना में आप देख सकते हैं कि अनारक्षित में इसकी समान वर्ग में पिछड़ा वर्ग के आपको अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष के लिए आपको जो आपको फुलाना है, मीन्स कि आपको न्यूनतम कम से कम इक्यासी सेंटीमीटर फुलाना है, और फिर आपको उसको फुलाकर मीन्स कि न्यूनतम तो आपको इक्यासी सेंटीमीटर होना ही चाहिए सीना। अब फिर फुलाने पर कितना हो जाना चाहिए, छियासी सेंटीमीटर हो जाना चाहिए, मीन्स कि पाँच सेंटीमीटर कम से कम आपको फुलाना है। इक्यासी से आप सतासी कर सकते हैं, अठासी कर सकते हैं, लेकिन इक्यासी से पचासी आपका नहीं होना चाहिए, ठीक। सीना में भी कुछ कुछ छूट मिल जाता है, लेकिन उतना आपको सीना में लोग छटते नहीं है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर देख लीजिए। फिर आता है अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पुरुष के लिए, मीन्स की एस सी एस टी के पुरुष के लिए क्या है कि इनका बिना फुलाए जो सीना होना चाहिए उनासी होना चाहिए, और फुलाकर सीना क्या होना चाहिए, चौरासी सेंटीमीटर होना चाहिए। तो लगभग लगभग दो सेंटीमीटर का इन लोगों को छूट मिलता है। यहाँ पर देखिए सीना आपको समान सीना आप जाइएगा तो और फुलाने के बाद जब होना चाहिए उसमें पाँच सेंटीमीटर का जरूर डिफरेंट होना चाहिए, ठीक। तो ये सीना के लिए होगा। आगे देखते हैं फिर शारीरिक दक्षता परीक्षा, बहुत ही महत्वपूर्ण है शारीरिक दक्षता परीक्षण। ये देखिए मैं यहाँ पर काफ़ी छोटा है, मैं आपको पढ़कर दिखा देता हूँ। ये ऑफिशियल नोटिस से मैंने आपको काट कर दिखा रहा हूँ, ठीक। इस बार आपको दौड़ में चेंज किया गया था, पिछले बार क्या था कि छः मिनट दिया जाता था, इस बार छः साढ़े छः मिनट दिया जा रहा है। अगला भी ऐसे ही रहेगा, साढ़े छः मिनट दिया जाएगा, ठीक। तो जो लोग तैयारी कर रहे हैं या जो लोग तैयारी करना चाहते हैं उन लोगों के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, बार बार कमेंट आ रहा था इसलिए। यहाँ पर देखिए दौड़ होता है, शारीरिक दक्षता परीक्षा में सबसे पहले क्या होता है, दौड़ होता है। आपके लिए दौड़ के लिए आपको होता है, जैसे कि आप मुख्य परीक्षा में पास हो जाएंगे तभी ये होता है, ठीक। तो दौड़ होगा यहाँ पर। तो दौड़ने के लिए क्या होता है, एक मील आपको दौड़ने के लिए यही पटना के गर्दनी बाग में दौड़ होगा आपका, एक मील, एक मील मीन्स की वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर होता है एक मील मीन्स, ठीक। और इसके लिए आपको साढ़े छः मिनट का समय दिया जाएगा। यहाँ पर देखिए छोटा सा लिखा हुआ है साढ़े छः मिनट का। और महिलाओं को कितना समय दिया जाएगा, सभी कोटि की बात किया जा रहा है, इसमें कोई छूट नहीं मिलने वाला है, ठीक। सभी कोटि की बात कर रहे हैं। तो इसमें महिलाओं के लिए दिया जाता है आपको एक किलोमीटर दौड़ने के लिए छः मिनट, महिलाओं को एक किलोमीटर दौड़ने के लिए छः मिनट दिया जाता है। और जो पुरुष है उनको 1.6 किलोमीटर दौड़ने के लिए कितना दिया जाता है, साढ़े छः मिनट दिया जाता है। इस बात को ध्यान में रखिएगा, 1600 मीटर के लिए आपको साढ़े छः मिनट इस बार दिया जा रहा है, पिछले बार आपको छः ही मिनट दिया जा रहा था। फिर ऊंचाई, ऊंचा कूद में बहुत लोग छड़ते हैं, जैसे कि चार फीट है और तीन फीट है, मैं इसके अलग अलग कैटेगरी में भी, जैसे सार्जेंट में है उसमें कुछ ज़्यादा है, ठीक। तो अलग अलग मैं आपको जनरली सिर्फ दरोगा के लिए बता रहा हूँ। तो ऊंचाई है आपको पुरुष के लिए कम से कम आपको चार फीट और महिला के लिए कम से कम तीन फीट। इसमें भी बहुत लोग, इसके पुरुष के लिए आपको कम से कम चार फीट चाहिए और महिला के लिए कम से कम तीन फीट चाहिए। फिर क्या होता है, लंबी कूद। लंबी कूद जनरली आप देखिएगा तो सब लोग लगा ही लेते हैं लंबी कूद, जो हाई जंप लगा लेगा उससे लंबी कूद आराम से लग जाता है, ठीक। तो लंबी कूद में क्या होता है आपको कि दौड़ कराकर आपको कूदना होता है। तो पुरुष के लिए न्यूनतम बारह फीट है और महिला के लिए न्यूनतम कितना है, नौ फीट है। पुरुष के लिए न्यूनतम बारह फीट है और महिला के लिए न्यूनतम नौ फीट है। ये आपको लॉन्ग जंप जैसे इसे लॉन्ग मारा जाता है, ठीक। फिर यहाँ पर गोला फेंक होता है। लास्ट में क्या होता है, गोला फेंक होता है, जो कि जनरली सभी लोग फेंक लेते हैं, फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ सोलह पाउंड का गोला होता है पुरुष के लिए और उसे सोलह फीट फेंका जाता है पुरुष के लिए। महिलाओं के लिए कितना होता है, बारह पाउंड का गोला होता है और इसे लगभग लगभग दस फीट फेंका जाता है, ठीक। इस बात को ध्यान में रखिएगा। ये आपका शारीरिक दक्षता परीक्षा होता है जो कि आपको ये देना होता है। और इसमें अगर एक में भी अगर छट जाते हैं तो बाहर हो जाइएगा, कितना ही आपका मुख्य परीक्षा में कितना भी नंबर हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। तो कहीं ना कहीं PRELIMS में भी छटने का चांस है, MAINS में भी छटने का चांस है और PHYSICAL लास्ट में भी छटने का चांस है, और यहाँ तक कि मेरिट में भी लोग छटने का चांस है। तो रणनीति के तहत आपको तैयारी करना चाहिए। और आपका है मन कि मुझे दरोगा में जाना है अभी से, अभी लास्ट ईयर में है, थर्ड ईयर में है, तो आपके लिए यह होगा कि आपका जो अभी वैकेंसी लेट से आएगा क्योंकि अभी लॉकडाउन है, नहीं तो वैकेंसी अब मुख्य परीक्षा हो जाता छब्बीस अप्रैल को इस बार वाला 2019 वाला, तो आपका वैकेंसी आ गया रहता, लेकिन आपको अब चांस मिलेगा आपको भी फॉर्म भरने के लिए। तो जब भी वैकेंसी आएगा उसका रणनीति अभी से आप बना सकते हैं, ठीक। बाकी टाइम टू टाइम मैं भी वीडियो देते रहूँगा। आगे देखते हैं शारीरिक चिकित्सा परीक्षण, जो दक्षता परीक्षण हो इसकी आपको PHYSICAL हो जाने के बाद ये आपको फाइनल में क्या होता है, आपको ये मेडिकल होता है। मेडिकल होता है तो मेडिकल में अक्सर आप देखिएगा ज़्यादातर लोग पास ही हो जाते हैं। फिर हम आते हैं, इसके लिए मैं भी अलग से वीडियो बना चुका हूँ। फिर हम आते हैं कि आपका जो रिटन एग्जाम होता है, अब यहाँ पर हम आते हैं रिटन एग्जाम। रिटन एग्जाम में मुख्य तौर पर आपका SYLLABUS क्या होता है, तो आप देखिएगा समान अध्ययन में क्या होता है, भारत का इतिहास होता है, भारत का भूगोल होता है, संविधान होता है। और यहाँ पर देखिए ये मुख्य परीक्षा मैं बता रहा हूँ, PRELIMS परीक्षा में क्या होता है कि यहाँ पर भारत के इतिहास के साथ साथ आपको विश्व के भी इतिहास से क्वेश्चन पूछा जाता है, लेकिन ज़्यादातर भारत के इतिहास से क्वेश्चन पूछा जाता है। फिर भूगोल में भी आपको भारत के भूगोल से ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि ऐसा नहीं है कि विश्व के भूगोल से नहीं पूछा जाता है, वहाँ से भी पूछा जाता है, ठीक। फिर संविधान से क्वेश्चन आता है, आठ से दस क्वेश्चन, बहुत ही मस्त क्वेश्चन आता है। फिर मिसलिनियस क्वेश्चन आता है विविध से, ठीक। भौतिक विज्ञान, जीव विज्ञान, आपको आपको यहाँ पर देखिए रसायन विज्ञान, यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है, इसे भी इग्नोर नहीं करना है। और सबसे बड़ी बात कि इस बार PRELIMS परीक्षा में गणित से भी पांच क्वेश्चन आया था, तो गणित भी आपको करना है। और यही आपको रिपीट करता है मुख्य परीक्षा में भी। फिर करंट अफेयर भी एक आप मैं छोड़ रहा हूँ, करंट अफेयर भी आपको नहीं भूलना है, करंट अफेयर भी आपको करते चलना है, क्योंकि सबसे बड़ा चंक आपको PRELIMS एग्जाम में करंट अफेयर का होता है। बाकी आप यही तरीका MAINS के लिए भी लगा सकते हैं, लेकिन MAINS में कुछ रणनीति अगला इसके दूसरा होना पड़ता है, लेकिन पहले मैं PRELIMS के लिए आपको बता रहा हूँ, ये PRELIMS के लिए मैंने बनाया है, तो आपको गणित जरूर पांच क्वेश्चन पूछेगा, क्योंकि इस बार भी पांच क्वेश्चन पूछा था। अब मुख्य परीक्षा में क्या होता है कि ये सब तो रहता ही है, जैसे कि विश्व का भूगोल, विश्व का इतिहास, ये सब खत्म कर देता है, ठीक। फिर करंट अफेयर भी जहां पंद्रह से बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं PRELIMS में, वहां करंट अफेयर पांच ही क्वेश्चन मुख्य परीक्षा में पूछे जाते हैं। हाँ, ये गणित और मानसिक योग्यता आपको बढ़ा दिया जाता है, और गणित में इसकी आपको गणित और मानसिक योग्यता में रीजनिंग, ये पंद्रह से बीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक। ये आपको MAINS परीक्षा में पूछे जाते हैं, ठीक। बाकी वही SYLLABUS रहता है, तो इसे भी ध्यान में रखिएगा। मुख्य परीक्षा और PRELIMS परीक्षा की रणनीति आपको क्या होना चाहिए। मैं ज़्यादा बुक नहीं आपको बताऊंगा, अगर आप तैयारी शुरू करना चाहते हैं शुरू से, मैं इसकी अभी सब लगना चाहते हैं तो आप ध्यान में रखिएगा। ये दो BOOK LIST मैं आपको बता रहा हूँ। बहुत लोग बोलते हैं कि अब लूसेंट नहीं है, लेकिन फिर भी आप देखिएगा कि आपको कम से कम उतना क्वेश्चन आ जाता है जिससे आप PRELIMS एग्जाम पास कर सकते हैं। तो PRELIMS एग्जाम आपको क्या करना है, पास करना है। इसमें अगर करंट अफेयर वाला पोर्शन आप जोड़ लेते हैं तो ये लूसेंट बुक से ही आप PRELIMS एग्जाम पास हो, हो जाएंगे। फिर आपको अगर ये अंक गणित इसकी ये जो है आर एस अग्रवाल का, क्योंकि पांच क्वेश्चन अब PRELIMS में भी मैथ का आ रहा है, ठीक, तो अगर आप कर लेते हैं तो वो मैथ वाला भी क्वेश्चन कर लेंगे। फिर साथ में मैं ये भी बता दूं कि अगर ये दोनों आप करते चल रहे हैं शुरू से, तो मुख्य परीक्षा में आपके सबसे ज़्यादा आप क्वेश्चन कर कर आ सकते हैं। मुख्य परीक्षा की रणनीति यही बुक दो बुक होना चाहिए, फिर लास्ट में करंट अफेयर होना चाहिए, ठीक। अब बाकी लोग ऐसे भी करते हैं कि लूसेंट का विज्ञान अलग से पढ़ लेते हैं, सामान्य ज्ञान अलग से पढ़ लेते हैं, वो भी आपके ऊपर निर्भर कर रहा है। अगर कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छा है। बाकी मैं टाइम टू टाइम अलग अलग BOOK LIST बताते चलता हूँ, ठीक है। ये चैनल से जुड़े रहिएगा तो मैं टाइम टू टाइम जानकारी देते रहता हूँ, कब वैकेंसी आता है, कब क्या होता है, ठीक है। जो लोग जुड़े हैं वो तो जानते ही हैं। तो ये बार बार बोला जा रहा था कि सर जो लोग शुरुआत करना चाहते हैं उनके लिए वीडियो बनाइए, तो मैं आज टाइम निकाल कर उनके लिए वीडियो बनाया हूँ। I think आपको अच्छे से समझ में आया होगा। फिर भी अगर कोई बात नहीं समझ में आया है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हाँ, ये याद रखिएगा, अपेयरिंग में आप फॉर्म नहीं डाल सकते हैं, अपेयरिंग में फॉर्म नहीं डाल सकते, ये भी मेरे से पूछा गया था बहुत बार कॉल कर कर कि सर अपेयरिंग है डाल सकते नहीं। आपको डेट दिया जाता है कि इस डेट के अंदर आपको अगर आपने ग्रेजुएशन पास कर लिया है तो बहुत ही अच्छा है, ठीक, तो ये डेट आपको दिया जाता है। तो वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।